weight gain, दुबलेपन से हैं परेशान। जानिए वजन बढ़ाने के लिए क्या खाना चाहिए। weight gain रेमेडीज। आजकल ज़्यादातर लोग मोटापे से पीड़ित हैं, लेकिन कई लोग ऐसे भी हैं जो अपने पतले शरीर से पीड़ित हैं। ऐसे लोगों का शरीर और रोग प्रतिरोधक क्षमता कमजोर होने लगती है। वजन बढ़ाने के लिए स्वस्थ जीवन शैली भी एक प्रमुख कारक है, इसलिए दुबले लोगों को वजन बढ़ाने के लिए स्वस्थ जीवन शैली अपनानी चाहिए। उचित आहार और व्यायाम से भी वजन बढ़ाया जा सकता है। वजन बढ़ाने के लिए डाइट में शामिल करें हाई कैलोरी। वजन बढ़ाने के लिए आपको हाई कैलोरी डाइट खाने की जरूरत है। इसके लिए आहार में बिना चोकर का आटा, रोटी, चावल, आलू, शकरकंद, फुल क्रीम दूध शामिल करना चाहिए। दही, पनीर, सूजी, गुड़, चॉकलेट खाएं। इसके अलावा फलों में केला, आम, चीकू, लीची, खजूर का सेवन करना चाहिए। आप शहद को घर के बने घी, ब्रेड, मक्खन, दूध या चॉकलेट के साथ पी सकते हैं। इनसे शरीर को हाई कैलोरी मिलेगी। घर पर बने फास्ट फूड का करें सेवन। घर के बने लड्डू, मिल्क शेक, उबले चने, पनीर सैंडविच, साबूदाने का हलवा दो बार भोजन के बीच खाना चाहिए। इसके अलावा आप कॉर्न सलाद, खजूर, गुड़ चना, बादाम कट भी खा सकते हैं। इससे आपको एनर्जी मिलेगी और वजन भी बढ़ेगा। protein से भरपूर आहार लें। वजन कम होने से मांसपेशियां भी कमजोर हो जाती हैं। ऐसे में मांसपेशियों को मजबूत बनाने के लिए protein युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन करना चाहिए। दालें, राजमा, चना, लोबिया, मछली, मांस, दही और अंडे खाने चाहिए। फल और सब्जियां का भरपूर सेवन करें। फलों में केला, आम, चना, लीची, अंगूर, कस्टर्ड, सेब, खजूर खा सकते हैं। तो सब्जियों में आप जमीन में उगने वाली चीजें जैसे आलू, शकरकंद और गाजर खा सकते हैं। ड्राई फ्रूट का सेवन फायदेमंद। प्रतिदिन 300 से 400 अतिरिक्त कैलोरी खाने से वजन बढ़ाने में मदद मिलती है। किशमिश को रात भर भिगो कर रख दें और सुबह उसे खा लें। दो से तीन महीने में फर्क दिखने लगेगा। साथ ही किशमिश फैट को healthy कैलोरी में बदलने का काम करती है। दुबलेपन को दूर करने के लिए अखरोट खाना भी एक अच्छा विकल्प होगा, क्योंकि इसमें मोनो अनसेचुरेटेड फैट होता है। ये बहुत फायदेमंद होता है। व्यायाम के साथ protein युक्त आहार को करें शामिल। व्यायाम करना बहुत जरूरी है। आप किसी fitness ट्रेनर की मदद से exercise कर सकते हैं। इससे शरीर मजबूत होगा और बॉडी टोनिंग होगी। वजन बढ़ाने के लिए exercise के बाद protein युक्त आहार लें। यह मांसपेशियों की वृद्धि में मदद करता है। आप पनीर, उबला अंडा या उबला हुआ चिकन खा सकते हैं। जंक फूड से रहिए दूर। जंक फूड का सेवन कम से कम करना चाहिए। इससे गलत तरीके से वजन बढ़ने लगता है, जिससे शरीर को कई तरह की बीमारियों का सामना करना पड़ता है। इसलिए बाहर के खाने से परहेज करें। इस तरह के घरेलू उपाय से आप जल्दी से वेट गेन कर सकते हो। इस तरह की नई नई health tips के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.